नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैं एक शॉर्ट वीडियो के थ्रू आपको बताया कि DU PG registration start हो चुका है। अभी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Delhi University के लिए जो पीजी रजिस्ट्रेशन है उसका Step by step process क्या है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पुराने हो तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपका कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। और आप सभी लोग मिलकर इस वीडियो को शेयर कर दें, जिससे कि हर कोई जान सके कि हाँ पीजी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ है और उसका प्रोसेस क्या है। मैं आपको एकदम स्टार्टिंग से ले चलता हूँ। कोई भी सर्च इंजन आप ले लो, गूगल वगैरह, ठीक है, आप उस पर जाके क्लिक करना और डालना DU PG portal, ठीक है, या DU या फिर Delhi University डालोगे तो भी आ जाएगा। जैसे ही आप देखोगे यहाँ पे एक आ गया, सबसे ऊपर वाला आप क्लिक कर लेना, ठीक है, कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड जो है वो ओपन हो जाएगा। आप इसको स्क्रॉल करके नीचे ले जाना और ये जो स्क्रॉल हो रहा है इसको क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करते हो आप यहाँ पे देखते हो Delhi University PG admission, ठीक है, 2023-24 के लिए स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे आप कॉमन सीट एलोकेशन देख सकते हो, ठीक है, पहले हम लोग वही देख लेते हैं, उसके बाद आपके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पे चलते हैं। जैसे ही क्लिक करते हो कुछ इस तरीके का पूरा एक डैशबोर्ड जो है वो ओपन होके आ जाएगा। अब एक एक चीज़ आप यहाँ से ओपन करके देख सकते हो, ठीक है, एक एक चीज़ आप यहाँ से ओपन करके देख सकते हो। जैसे इस टाइप के नोटिस जो हैं हिंदी इंग्लिश में सब मिल जाएगा, किस कॉलेज में कौन सी सीटें हैं, ये सब पूरा यहाँ पे डिटेलिंग आपको मिल जाएगा, या आप पढ़ लेना, ठीक है। अब आते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पे। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए आपको क्या करना है, चूँकि आप पहले हो तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन करोगे, ठीक है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी एक बुलेटिन आ रहा है ना, आप इसे भी पढ़ लेना। अभी देखो जाएगा ये वाला प्रेस रिलीज, इसको जैसे ओपन करते हो तो यहाँ पे पता चल जाएगा कि आपका लास्ट डेट कब है, आपका कट ऑफ लिस्ट कब आएगा, ये सब चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। Delhi University की खास बात यह है कि बहुत ही प्रोफेशनली हर चीज़ों को एक शेड्यूल वाइज आप तक पहुँचा देता है, जिससे कि बच्चे जो हैं बार बार पैनिक ना हो, बार बार उन्हें परेशान ना होना पड़े, ठीक है। थोड़ा सा वक्त लगेगा क्योंकि देखो अभी जस्ट ये सब स्टार्ट हुआ है, ठीक है। ये है आपका आज से स्टार्ट हो रहा है, लास्ट डेट रखी गई है टेंथ ऑफ अगस्त, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट राउंड कट ऑफ जो रखा गया है वो देखो रखा गया है सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को। उसके बाद सेकेंड ऑफ रखा गया है वो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को। यहाँ तक कि इन्होंने कॉलेजेस बता दिए हैं, सब कुछ बता दिया है बहुत प्रॉपर वे में। आप इसको पूरा एक बार पढ़ लेना, जो बच्चे भी एडमिशन लेना चाहते हो पूरा इसको प्रॉपर वे में पढ़ लें। अब आइए प्रोसेस पे चलते हैं। प्रोसेस के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हो आपसे क्या मांगा जाएगा, CUET PG का एप्लीकेशन नंबर मांगा जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हो यहाँ पे CUET PG का एप्लीकेशन नंबर। उसके बाद आप देखो फुल नेम आपसे मांगा जा रहा है, जो कि आपके पीजी के स्कोर कार्ड पे नाम है वही वाला डालना है। यहाँ पे आपको date of birth, day month and year में डालना है। उसके बाद आपको ईमेल आईडी डालनी है ऑफिशियल, कम्युनिकेशन के लिए, जिससे वो लोग आपसे वार्तालाप कर सकें। फिर आपको पास ईमेल एड्रेस एक बार और डालना है, फिर आपको पासवर्ड डालना है, ठीक है, री इंटर पासवर्ड डालना है, ध्यान देना है क्रिएट करने की बात हो रही है। और यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, वही मोबाइल नंबर डालिएगा जिससे आपका कन्वर्सेशन बाद में भी होता रहे। फिर मोबाइल नंबर एक बार और, और फिर कैप्चा कोड डाल दीजिएगा। इतना करते ही आप रजिस्ट्रेशन रजिस्टर क्लिक करोगे, आपका पहला स्टेप पूरा हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको पेमेंट करना है, पेमेंट कितना करना है ध्यान देना, आप अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यूएस में आते हो तो ढाई सौ रुपये, एस टी एस सी और पीएच में आते हो तो वन हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। ये इसका पेमेंट मेथड है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे पढ़ लेना, ऐसा पूरा प्रोसेस दिया हुआ है, क्या स्टेप्स हैं इसके। जैसे आप जब एक बार रजिस्ट्रेशन कर लेते हो तो न्यू रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, अब आप बाहर आके फिर लॉगिन करोगे, ठीक है। लॉगिन करोगे तो जो आपने वहाँ पे अभी एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड क्रिएट किया था वो डाल के यहाँ पे आप वो लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से अपना एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड डाल के आप यहाँ पे क्या करोगे, लॉगिन कर सकते हो, ओके। यहाँ पे कुछ एडिशनल इंस्ट्रक्शन है, आप अपना एज अ इंक्वायरी डाल सकते हो इनके यहाँ। तो ये आपका एक स्टेप रहा जो कि आपको फॉलोअप करना है। और आप लोग जाइए अपना रजिस्ट्रेशन करिए, कोई प्रॉब्लम होता है तो कमेंट करिएगा। और मैं बता दूं कि सेम प्रोसेस DU का भी है, सॉरी JNU का भी है, जवाहरलाल नेहरू का भी स्टार्ट हो चुका है, सेम डे स्टार्ट किया दोनों लोगों ने अपने पीजी रजिस्ट्रेशन को, तो आप लोग JNU का भी देख लीजिएगा, ठीक है। मुस्कुराते रहें, बहुत सारी शुभकामनाएं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please everyone do like and do subscribe this and like this video.